Hello teachers, welcome to Karan sir InfoTech. Karan sir InfoTech में आपका स्वागत है। आज की हमारी वीडियो है टीचर Transfer Drive से जुड़ी हुई। जैसा कि सभी को मालूम है, principals, headmaster, elementary headmaster, PGT और TGT सभी रेगुलर स्टाफ के लिए टीचर ड्राइव खुल चुकी है। इस टीचर ड्राइव में कैसे पार्टिसिपेट करना है वही देखेंगे हम इस वीडियो में। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, आपकी एम्प्लॉई आईडी से और पासवर्ड से आपको अपने एमआईएस प्रोफाइल पे लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद आपको इन थ्री बार्स पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने थर्ड नंबर पे ऑप्शन है प्रोफाइल करेक्शन रिक्वेस्ट। तो आपको इस प्रोफाइल करेक्शन रिक्वेस्ट पे क्लिक करना है। इससे पहले क्या होता था, ट्रांसफ़र प्रेफरेंस पे क्लिक करके Transfer Drive में पार्टिसिपेट किया जाता था, पर इस बार जो है हमें क्लिक करना है प्रोफाइल करेक्शन रिक्वेस्ट पे। जी हाँ, ये वही ऑप्शन है जहाँ से हमने अपनी सर्विस प्रोफाइल को और पर्सनल प्रोफाइल को वेरीफाई किया था, वहीं से हमें टीचर Transfer Drive में पार्टिसिपेट करने का ऑप्शन दिया जा रहा है। तो इस पर क्लिक करने के बाद इस पर क्लिक करने के बाद जैसे इस पर आप क्लिक करोगे, इसके नीचे एक और ऑप्शन खुलेगा, अपडेट एंड वेरीफाई प्रोफाइल। तो आपको अब इस पर क्लिक करना है अपडेट एंड वेरीफाई प्रोफाइल पे। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे, एमआईएस हमें एक दूसरी वेबसाइट पे ले जाएगा, M I S dot one school shoot dot com. इस वेबसाइट पे आपने अपने प्रोफाइल को वेरीफाई किया था, वो भी आप देख सकते हैं प्रोफाइल पे क्लिक करके। तो आपका पर्सनल प्रोफाइल जो था वो वेरीफाई है। और बैक पे क्लिक करके आप यहाँ पर तीसरे नंबर पे देख सकते हैं वॉलेंट्री पार्टिसिपेशन। जी हाँ, वॉलेंट्री पार्टिसिपेशन का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिलेगा। तो आपको अब इस पर क्लिक करना है। जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे, अगर आप वॉलेंट्री पार्टिसिपेशन के लिए एलिजिबल हो तो आपके सामने कुछ ऐसा ऑप्शन खुल जाएगा, voluntary participation transfer drive details G T D one. G T D मतलब General Transfer Drive वन अगस्त 2022, प्रिंसिपल के लिए, एच एम हेडमास्टर के लिए, ई एस एच एम के लिए, PGT और TGT के लिए। तो ये है, देखिए यहाँ पर ऑप्शन आ रहा है yes I want to participate और दूसरा ऑप्शन आ रहा है स्किप। तो आपके पास ये दो ऑप्शन आएंगे। तो अगर आप पार्टिसिपेट करना चाहते हैं तो येस पे क्लिक करें, और अगर आप पार्टिसिपेट नहीं करना चाहते हैं तो नो के लिए आप स्किप पार्टिसिपेशन पे क्लिक करें। तो ये ऑप्शन उन्हीं के पास आ रहे हैं जिनकी जिनके एक स्टेशन पे पाँच साल से कम का टाइम हुआ है, जैसे तीन साल या चार साल, जितना भी। जिनके जिनका टाइम जो है वो पाँच साल से ज़्यादा हो गया है किसी भी स्टेशन पे, उनका येस और स्किप करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। उनको इस Transfer Drive में पार्टिसिपेट करना कंपलसरी है। उनकी Transfer Drive पे लिखा आ रहा है, जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हो कि you are not eligible for voluntary participation, तो उनके लिए डायरेक्ट स्टेशन खुलेंगे, उनके घबराने की ज़रूरत नहीं है, उनका ऑटोमेटिक येस है, उनके डायरेक्ट स्टेशन खुलेंगे और वो वहाँ पर अपने स्टेशन भर के Transfer Drive में पार्टिसिपेट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो जिनकी टेम्परेरी पोस्टिंग है उनके लिए भी ऐसा ही है, जैसे जो प्रमोशन से प्रिंसिपल हुए हैं उनके लिए भी येस और नो का कोई ऑप्शन नहीं है, डायरेक्ट स्टेशन भरने हैं। और जिनके पाँच साल से ज़्यादा हो गए उनको भी डायरेक्ट स्टेशन भरने हैं, येस और नो का कोई ऑप्शन नहीं है। वॉलंटरी पार्टिसिपेशन उन्हीं के लिए है जिनके पाँच साल से कम हैं, तो वो चाहे yes I want to participate पे क्लिक कर सकते हैं या फिर स्किप पे क्लिक करके नो उसी स्टेशन पे रिपीट रह सकते हैं बिना पार्टिसिपेट किए। तो ये हमारी Teachers Transfer Drive में पार्टिसिपेशन करने का प्रोसेस था। Thank you very much.